नमस्कार, मैं हूं prabhakar_tewari और पॉलिटिक्स विद प्रभाकर में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज बात पश्चिम बंगाल चुनाव की। आप जानते हैं महीने भर से KHELA HOBE का शोर मचा हुआ है। MAMATA BANERJEE से लेकर और BJP के तमाम नेता KHELA HOBE, खेला शेष होबे, यानी खेल होगा कि खेल ख़त्म होगा, इसी पर आरोप प्रत्यारोप और तमाम बयानबाजी जारी है। तो अब ये आठ मैचों की सीरीज है। अगर खेला की या खेल की भाषा में बात करें तो आठ मैचों की सीरीज है, यानी आठ चरणों में चुनाव होने हैं। तो इस सीरीज का पहला मैच अब कल यानी शनिवार से शुरू हो रहा है। पहले चरण में JUNGLEMAHAL इलाके की करीब तीस सीटों पर मतदान होना है। और लेकिन क्रिकेट और राजनीति में अंतर यह है कि क्रिकेट के खेल में जहां खेल खत्म होते ही हार जीत का पता चल जाता है, इसमें पूरी सीरीज खत्म होने के बाद ही फैसला होगा कि सत्ता का ताज किसके सिर पे बंधेगा और कौन बाहर होगा। तो और इस पर चर्चा आगे करने से पहले एक बार फिर आपसे अनुरोध करता हूं कि अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों और परिजनों के साथ इसे शेयर करें और टिप्पणियों के जरिए मेरा उत्साह बढ़ाएं। तो अब KHELA HOBE का शोर थम गया है और आखिरी दौर में भी तमाम दावेदारों ने अपनी बाजी लगा दी है, अपना पूरी अपनी ताकत लगा दी है, सारे संसाधन झोंक दिए हैं। और बृहस्पतिवार शाम को प्रचार खत्म हो गया था और उस दिन ममता ने भी रैलियां की चार चार, और इसके अलावा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने रैलियां की, सिने अभिनेता फिल्म स्टार मिथुन चक्रवर्ती ने रोड शो किया। तो किसी ने अपनी ओर से कोई कोर कसर नहीं रख छोड़ी है। और इन सीटों में पूर्वी मेदिनीपुर की सीटें हैं, पश्चिम मेदिनीपुर की सीटें हैं, झाड़ग्राम की हैं, पुरुलिया की हैं, बांकुड़ा की हैं। और ये इलाके पूर्व मेदिनीपुर को छोड़ दें तो बाकी चारों ज़िलों को JUNGLEMAHAL कहा जाता है, कुख्यात रहा था। दो हज़ार ग्यारह से पहले तक वहाँ किशन जी नामक माओवादी नेता के रहते माओवादी गतिविधियों के लिए कुख्यात था और इसीलिए उस इलाके का नाम JUNGLEMAHAL पड़ा। वैसे इलाके में जंगल भी है, झारखंड से सटा इलाका है। और अब इस इलाके में जो तीस सीटों पर मतदान हो रहा है, इससे तस्वीर कुछ हद तक साफ होने की उम्मीद है कि आगे क्या होगा। और इसमें सबसे खतरा TMC को ही नज़र आ रहा है, क्योंकि BJP के पास खोने के लिए कुछ नहीं है। BJP ने इन तीस सीटों में एक भी नहीं जीती थी पिछले चुनाव में, और सबसे ज़्यादा सत्ताईस सीटें जीती थी TMC ने, और दो सीटें कांग्रेस को मिली थी, जबकि एक सीट मिली थी लेफ्ट के सहयोगी आरएसपी को।
तो इस बार BJP ने वहाँ अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। जिस तरह से प्रधानमंत्री मोदी ने इलाके में तीन तीन रैलियां की है, कोलकाता के ब्रिगेड परेड ग्राउंड में रैली की, उसे जोड़ लें तो चार रैली हो जाएगी। अमित शाह लगभग हर तीसरे दिन रैलियां करते रहे हैं, रोड शो करते रहे हैं। इसके अलावा योगी आदित्यनाथ, राजनाथ सिंह केंद्रीय रक्षा मंत्री और दूसरे तमाम नेता लगातार इलाके का दौरा करते रहे हैं और रैलियां करते रहे हैं। और मुद्दे क्या हैं? मुद्दे तो वही हैं पुराने, विकास, पिछड़ापन। वो इलाका पहले भी पिछड़ा था, हालांकि TMC सरकार का दावा है कि उसने इलाके के लिए कई विकास परियोजनाएं शुरू की। पुरुलिया में खासकर आप जानते हैं पीने के पानी और सिंचाई के पानी की समस्या है, सूखा इलाका है। बांकुड़ा भी लाल मिट्टी वाला इलाका है, पानी की कमी है, गर्मी काफ़ी पड़ती है। तो MAMATA BANERJEE का दावा है कि उस, उन्होंने पानी घर घर पहुंचाने के लिए कई योजनाएं शुरू की हैं। दूसरी ओर BJP के तमाम नेता कहते रहे हैं कि पुरुलिया में राम और सीता से भी जोड़ा प्रधानमंत्री मोदी ने कि वनवास के समय यहाँ थे और राम ने यहीं तीर से धरती का सीना फाड़ कर पानी निकाला था, फिर भी इलाके के लोग पानी की बूंद बूंद के लिए तरस रहे हैं। महिलाओं को पीने के पानी की व्यवस्था के लिए दूर दूर तक जाना पड़ता है। तो ये सब तमाम मुद्दे उठते रहे हैं, एक दूसरे पे आरोप लगते रहे हैं और इसमें कहीं ना कहीं असल मुद्दे दब से गए हैं। अब सारा जोर एक दूसरे पर आरोप लगाने, अपनी कमीज को दूसरी से ज़्यादा सफ़ेद बताने और खेला होबे कि खेला ख़त्म होबे, इसी सब पर रहा है। तो अब ये कल से खेला होगा तो खेल में कौन जीतेगा हारेगा ये तो दो मई को ही पता चलेगा, लेकिन ये काफ़ी अहम है। इतने दिनों से जो तमाम पार्टियां अपने संसाधन झोंक रही थी उसका अब आ, उसकी शुरुआत होने वाली है। और MAMATA BANERJEE भी तमाम रैलियां एक दिन में चार चार रैलियां कर रही हैं। पिछले दस मार्च को नंदीग्राम में घायल होने के बाद से दो तीन दिन बाद से ही वो निकल पड़ी हैं और व्हील चेयर और हेलीकॉप्टर के सहारे अब तक एक दर्जन से ज़्यादा रैलियां कर चुकी हैं। तो अब लेकिन इलाके के वोटरों ने इस बार पहली बार ऐसा देखने को मिल रहा है कि एकदम चुप्पी साध रखी है, कुछ बोल नहीं रहे हैं। अगर उनसे पूछा भी जाए तो जल्दी कुछ बोलना नहीं चाहते। और कुछ कुछ इलाकों में BJP मजबूत है, BJP को भरोसा है कि लोकसभा में उसे जैसी कामयाबी मिली थी वैसी ही कामयाबी उसे विधानसभा चुनाव में भी मिलेगी। और कम से कम बांकुड़ा ज़िले की बारह सीटों में से पाँच पर BJP मजबूत नज़र आ रही है। तो इस बार TMC को ही नुकसान का अंदेशा है, जाहिर है वो सत्ताईस सीटों को बरकरार नहीं रख पाएगी।
ऐसी कोई संभावना नहीं है कि 27 सीटों को बरकरार रख पाए। और अब ये तो आगे देखने पर पता चलेगा, लेकिन अभी तो पूरी ताकत झोंकी हुई है और दावे तो सबके अलग अलग हैं। जहां BJP का दावा है कि 30 में कम से कम 25 सीटें जीतेगी, वहीं दूसरी ओर TMC ने तो 30 की तीसों सीटें जीतने का दावा किया है। इनमें खड़गपुर की सीट है, फिर मेदिनीपुर की सीट है, जून मालिया लड़ रही हैं वहाँ। पिछले जो मृगेंद्रनाथ माइती जीते थे उनका टिकट कट गया है इस बार, उनकी जगह अभिनेत्री जून मालिया को उतारा गया है। और बांकुड़ा ज़िले में छातना सीट है जहां हार जीत का दो सीटें हैं, पुरुलिया में एक और बांकुड़ा में एक, जहां हार जीत का अंतर पाँच हज़ार वोटों से कम रहा था। और तो वो दिलचस्प होगा देखना कि वो अंतर पाट कर दूसरे नंबर पर रही टीम विजेता बनती है कि नहीं। टीम का मतलब यहाँ राजनीतिक दल से है, लेकिन चूंकि KHELA HOBE की तर्ज पर ही इसी थीम पर पूरा चुनाव हो रहा है, इसलिए मैं भी बीच-बीच में खेलों वाली शब्दावली का इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो अब इसके लिए सुरक्षा इंतजाम, बहुत चौकस सुरक्षा इंतजाम किए गए हैं। छः सौ उनसठ केंद्रीय बलों की कंपनियां वहां लगाई गई हैं मतदान के लिए। और अब तक अमूमन जैसी हिंसा होती रही है यहाँ 2018 में या 2019 के लोकसभा चुनाव में, वैसी हिंसा देखने को नहीं मिली है। छिटपुट घटनाओं को छोड़ दिया जाए अगर, जैसे कूच बिहार ज़िले में दीनहाटा की या नदिया में कल दो शव बरामद हुए थे, तो ये सब छिटपुट घटनाएं हैं। इसके अलावा केंद्रीय बलों की मौजूदगी के चलते कहीं ऐसा कुछ हो नहीं पाया है। तो अब तैयार हो जाइए कल से सीरीज का पहला मैच देखने के लिए। आठ चरणों में चुनाव है, आपको पता ही है, और पहला चरण यहाँ होगा, उसके बाद दूसरा चरण सबसे अहम होगा क्योंकि उसमें वो हाई प्रोफाइल पूर्व मेदिनीपुर ज़िले की नंदीग्राम सीट भी शामिल है, जहां MAMATA BANERJEE लड़ रही हैं और उनके मुकाबले खड़े हैं कभी उनका दाहिना हाथ रहे शुभेंदु अधिकारी BJP के टिकट पर। तो उसके बारे में मैं बाद में चर्चा करूंगा, फिलहाल आज इतना ही। और चलने से पहले एक बार फिर आपसे अनुरोध कर दूं कि अगर आपको आ, मेरे वीडियोस पसंद आए तो अपने मित्रों और परिजनों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इससे मेरा उत्साह बढ़ेगा और वैकल्पिक पत्रकारिता मजबूत होगी। धन्यवाद।